Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ दिन पहले आपको कैप्शन सबटाइटल वाले यूट्यूब के नए अपडेट के बारे में बताया था। तो मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर ये कैप्शन सबटाइटल्स क्या होता है, इन्हें हम अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर कैसे लगा सकते हैं और अगर हम इन्हें यूज़ करते हैं, अपनी वीडियो के अंदर लगाते हैं तो उससे हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। सर प्लीज़ ये सब कुछ हमें एक वीडियो बना के समझा दीजिए और हमें ये भी बता दीजिए कि ये कैसे ऑन ऑफ करते हैं हम इसे अपनी वीडियो के अंदर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ, ये अच्छे से प्रैक्टिकल करके आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ सिखाने वाला हूँ कि कैप्शन सबटाइटल्स क्या होते हैं और आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के अंदर कैप्शन या सबटाइटल्स को कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे उन्हें अपनी वीडियो के अंदर लगा सकते हैं और इसको यूज़ करने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे ये भी मैं आपको लास्ट में बताऊँगा और इसे कैसे ऑन ऑफ करना है ये भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर होगी लेकिन अगर आप पूरी देख लेंगे तो आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसी से अच्छे से समझ जाएंगे। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसे नोटिफिकेशन को ऑन करके उसे आप ऑल पे सेट कर लें और जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। अब आप ये मत सोचना कि मैंने मोबाइल से नहीं सिखाया, मोबाइल की स्क्रीन छोटी है और इसकी बड़ी है, इस पे आप अच्छे से समझ पाएंगे। और मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा जो आप अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे कर सकते हैं। एक एक स्टेप को आपको इसी तरह करना है अपने मोबाइल फ़ोन में, जैसे मैंने यहाँ पे आपको सिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इसकी स्क्रीन बड़ी है, आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने दो टैब के अंदर दो अलग-अलग वीडियो ओपन कर रखी हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि सीसी जो क्लोज कैप्शन जो होता है, जो ये कैप्शंस होते हैं वो कैसे आपको पता लगेगा, कैसे आप इन्हें ऑन ऑफ कर सकते हैं और आपको कैसे पता लगेगा या किसी वीडियो में लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए। तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसे मैंने 12 सेकंड तक प्ले किया, उसके बाद स्टॉप किया और यहाँ पे ये सीसी का जो ऑप्शन है आप देख सकते हैं ये वीडियो के नीचे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप फोन से करेंगे तो आपको ये वीडियो के ऊपर यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। तो बस इतना ही अंतर है फोन में और मोबाइल में, ठीक है। तो ये आपका जो ये सीसी वाला ऑप्शन है यही होता है क्लोज्ड कैप्शन। अब इसमें कोई भी कैप्शन अवेलेबल नहीं है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं ये हाईलाइट भी नहीं है इनकी तरह, ठीक है। जैसे ये हाईलाइट हो रखे हैं व्हाइट कलर के, ये व्हाइट कलर का नहीं है, ये डल हो रखा है, मतलब इस वीडियो में कोई कैप्शन नहीं लगा हुआ। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं क्लिक नहीं हो रहा, अनअवेलेबल आ रहा है। वहीं मैं अगर दूसरी वीडियो के ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये सीसी वाला ऑप्शन जो है ये आपका इनेबल है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हाईलाइट हो रखा है, व्हाइट कलर का हो रखा है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं ये वीडियो के अंदर सबटाइटल्स लग गए, इंग्लिश में सबटाइटल लगा हुआ है इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो हम इसे यहाँ पे दोबारा क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं और आपको ये पता लगा सकते हैं कि किस वीडियो में सबटाइटल लगा हुआ है और किस वीडियो में नहीं, ये सीसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, ठीक है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं और बाद में इसका प्रॉपर वर्क बताऊंगा कि लैंग्वेज कैसे चेंज करनी होती है, ठीक है। तो मैं आपको पहले करना सिखा देता हूं कि वीडियो में कैसे लगाते हैं, फिर आपको मैं बताऊंगा कि आप किस लैंग्वेज में देखना चाहते हैं तो वो कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपने वाईटी स्टूडियो को ओपन किया हुआ है, अपने यूट्यूब चैनल को। आपको भी अपने मोबाइल फ़ोन में अगर आप कर रहे हैं तो क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है आपको अपने वाईटी स्टूडियो को, ठीक है। यहाँ पे मैंने कंटेंट वाले पे क्लिक किया हुआ है तो यहाँ पे मेरी सारी वीडियोस आ रही हैं जो भी है। तो आप जिस वीडियो में भी लगाना चाहते हैं वो वीडियो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं ये वाली वीडियो जो स्टार्टिंग में ही है इस पर क्लिक करता हूँ और इस वीडियो के अंदर मैं सबटाइटल्स लगाना चाहता हूँ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको स्क्रोल डाउन करना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहीं पे राइट साइड में ही आपको ये सबटाइटल्स का ऑप्शन मिल गया, ठीक है। एक ऑप्शन आपको यहाँ पे भी मिल गया सबटाइटल्स का, ठीक है। तो आप दोनों तरीके से लगा सकते हैं, मैं आपको इस तरीके से बताता हूँ। यहाँ पे सबटाइटल्स आ गया, ठीक है, ये हाईलाइट हो रखा है अभी तो, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको और नीचे आना है अपनी वीडियो में ही, और नीचे आना है, टैग से भी नीचे जाना है आपको, और यहाँ पे आपको लैंग्वेज एंड कैप्शन सर्टिफिकेशन ये वाला ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको अपनी वीडियो लैंग्वेज को हिंदी में सिलेक्ट कर लेना है। जिस लैंग्वेज में आपने वीडियो बनाई है वो लैंग्वेज आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करके, इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारी लैंग्वेज आ जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने हिंदी में पहले से सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो आपकी जो लैंग्वेज में आपने वीडियो बनाई है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। इसको आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपका जो ये सबटाइटल वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा। पहले नहीं होता, अगर हाईलाइट है तो अच्छी बात है, लेकिन ये पहले नहीं होता, ठीक है। जब तक आप लैंग्वेज सेलेक्टिंग करेंगे अपनी वीडियो की तो ये हाईलाइट नहीं होगा। तो मैंने हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करी, ये हाईलाइट हो गया। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे जो एडिट का ऑप्शन है इस पे भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो भी मैंने वीडियो के अंदर हिंदी में बोला है वो सारा यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया है। जैसे ही हमने सबटाइटल्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया ये सारा यहाँ पे हिंदी में लिख के आ गया है। यहाँ पे एडिट टाइमिंग्स के बाद यहाँ पे थ्री डॉट्स हैं, इस ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने सबटाइटल्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस टेक्स्ट को क्लियर कर सकते हैं, मतलब हटा सकते हैं, खुद लिखना चाहें वो भी आप मैनुअली लिख सकते हैं, या आपने कहीं लिख कर रखा हुआ है तो वह यहाँ पे अपलोड फाइल करके आप उस फाइल को यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हैं। ये सारी चीजें आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए ये टेक्स्ट जो है वो हिंदी में आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये टेक्स्ट आया है उसमें थोड़ी मिस्टेक्स होती हैं, थोड़ी गलतियां होती हैं, तो आप उन मिस्टेक्स को सही कर सकते हैं, ठीक है। उनको सही करना है आपको, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत ना हो। तो मैंने इसको सही करके रखा हुआ है। मैं उस फाइल को यहाँ पे इंपोर्ट कर सकता हूँ या मैं उसे डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने उसे कॉपी कर लिया और यहाँ से मैं इस टेक्स्ट को क्लियर कर देता हूँ। क्लियर टेक्स्ट पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं उसे पेस्ट कर देता हूँ, जो भी मेरा टेक्स्ट था, ठीक है, यही वाला टेक्स्ट है, मैंने इसको सही कर लिया। जो भी इसमें गलतियां थी वो मैंने सही कर ली। आप यहीं पे सही कर सकते हैं, ठीक है, पढ़ के, और यहाँ पे अपनी वीडियो को प्ले करके देखते हुए आप इन्हें ठीक कर सकते हैं। तो ये हिंदी में आ गया ऑटोमेटिक। अब आप जैसे ही इस पे डन पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी वीडियो के अंदर ऐड हो जाएगा। तो मैं इस पे यहाँ पे डन पे क्लिक करता हूँ तो ये चेंजेस सेव प्रोसेस में टेक ए फ्यू आवर्स ये बोल रहा है, लेकिन ये ऑटोमेटिक हो गया है। तो यहाँ पे हम दोबारा इस सबटाइटल वाले ऑप्शन के ऊपर ही आएंगे और यहाँ पे दोबारा क्लिक करके जब हम देखेंगे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑटोमेटिक जो मेरा जो टाइटल जो मैंने इसमें सबटाइटल्स ऐड करे हैं वो ऑटोमेटिक बट गए हैं टाइम के अकॉर्डिंग।
Hello Friends, स्वागत है आप सबका।
जैसे जैसे मैंने बोला है उसके अकॉर्डिंग ये ऑटोमेटिक इनके अलग-अलग सेक्शन बन गए हैं, एक एक लाइन अलग-अलग हो गई है, ठीक है। इस तरीके से ये बट जाएंगे, आप देख सकते हैं इन्हें, ठीक है, डन हो गया। तो ये आपकी वीडियो के अंदर हिंदी में लग गया है, ठीक है। मैं इसको आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। प्ले करने के लिए मुझे सबसे पहले मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन पे जाना है, ठीक है, और इसको मैं अभी थोड़ी देर के लिए ऑफ कर देता हूँ ताकि इसमें कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। इसको मैं ऑफ करके दोबारा क्लिक करता हूँ मोनेटाइजेशन वाले पे, इसे ऑफ करता हूँ, डन करता हूँ, उसके बाद सेव कर देता हूँ। तो अब इस पे ऐड नहीं आएगी कुछ देर के लिए, जब तक मैं इसे ऑफ रखूंगा। आपको प्ले करके दिखाऊंगा मैं इस वीडियो को। तो मैंने अपने चैनल को यहाँ पे सर्च कर लिया और इस वीडियो को मैं प्ले करके देखूंगा अब, ठीक है। यहाँ पे इस वीडियो पे क्लिक करूंगा तो ये वीडियो प्ले होनी शुरू हो गई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सीसी लगा हुआ है। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी में ये दिखने लग गया, जो हमने अभी लगाया अपनी वीडियो के अंदर, तो ये हमें अभी हिंदी में दिखने लग गया है, ठीक है। मैंने इस पे ऐड बंद कर रखी है, इसलिए मैं इसे अपने ही सिस्टम में चला सकता हूँ, क्योंकि आपका चैनल मोनेटाइज है, मेरा चैनल मोनेटाइज है, इसलिए मैंने एड्स को बंद किया।
Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे।
अब इसके अंदर आप मान लीजिए आप किसी और कंट्री से देख रहे हैं और आप हिंदी, आपको ये टॉपिक चाहिए और आप इंग्लिश, इंग्लिश में इसे देखना चाहते हैं, तो इसमें दूसरी लैंग्वेज आपको कैसे ऐड करनी है या कोई और लैंग्वेज में आप ऐड करना चाहते हैं तो वो आपको कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसको यहाँ से काट देता हूँ। वापिस हमें इस वीडियो के ऊपर आ गए हम, ठीक है। यहाँ पे हम दोबारा इस वीडियो पे ही क्लिक करेंगे। इस वीडियो पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे, अब लेफ्ट साइड में जो आपको सबटाइटल्स का ऑप्शन दिख रहा है फिफ्थ नंबर पे, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये आप देख सकते हैं वीडियो लैंग्वेज जो हमने ऐड की, एक तो ऑटोमेटिक होती है, एक हमने हिंदी ऐड कर दी। अब हम और किसी लैंग्वेज को इसमें ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम ऐड लैंग्वेज जो ये ऑप्शन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ से आप जो लैंग्वेज इसमें ऐड करना चाहते हैं, वो लैंग्वेज आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम इंग्लिश ऐड करना चाहते हैं तो हम ई वाले सेक्शन पे आएँगे। English India, English United Kingdom, English US, तो आप जोन सी चाहे वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे सिंपल इंग्लिश ले लेते हैं। इंग्लिश मैंने सिलेक्ट करी तो आप देख सकते हैं, आप टाइटल और डिस्क्रिप्शन में भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, सबटाइटल्स ऐड कर सकते हैं। तो मुझे सबटाइटल्स में ऐड करनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐड पे क्लिक करूंगा। तो मैं जैसे ही ऐड पे क्लिक करूंगा तो मेरे सामने ये तीन ऑप्शन आ जाएंगे। अपलोड फाइल कर सकते हैं, अगर आपने इंग्लिश में लिख के रखा हुआ है तो वो फाइल यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। मैनुअली आप टाइप कर सकते हैं इस पे क्लिक करके। और यहाँ पे ऑटो ट्रांसलेट का एक ऑप्शन है, मैं इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा। तो मैं जैसे ही इस पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये ऊपर हिंदी में लिखा आ गया, नीचे इंग्लिश में लिखा आ गया, ऑटोमेटिक आ गया, यहाँ पे हिंदी में आ गया। जो आपके पहले इस बॉक्स के अंदर आ रहे थे हिंदी वाले वो ऊपर आ गए और यहाँ पे ये इंग्लिश वाले आ गए, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे इंग्लिश में भी सबटाइटल्स लग गए, आप देख सकते हैं सबके अंदर इसी तरीके से आ गया। और यहाँ पे आपको पब्लिश कर देना है। तो जैसे ही मैं पब्लिश के ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं ये इंग्लिश वाला सबटाइटल भी इसके अंदर लग गया। अब मैं आपको इस वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ। तो ये वाली वो वीडियो है, मैं इसको दोबारा से यहाँ पे प्ले पे क्लिक करता हूँ। तो ये मैंने दोबारा से यहाँ पे प्ले करी, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इंग्लिश में सबटाइटल्स आने लग गए। अब मैं यहाँ पे सीसी पे दोबारा क्लिक करूंगा तो ये हट जाएंगे। अब मुझे मान लीजिए हिंदी में चाहिए तो मैं इस पे दोबारा क्लिक करूंगा।
Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel.
अभी तो इंग्लिश में आ रहे हैं, मैं मुझे इसकी लैंग्वेज चेंज करनी है। मान लीजिए मैं किसी दूसरी कंट्री से देख रहा हूँ, यूएस से देख रहा हूँ, बाहर के किसी कंट्री से देखता हूँ, मुझे हिंदी समझ नहीं आती, मुझे इंग्लिश में समझ में आती है। तो मैं इसमें सेटिंग्स के ऊपर जाऊँगा और यहाँ पे आपको सबटाइटल सीसी ये जो ऑप्शन है थर्ड नंबर पे, इस पे क्लिक करना है। और यहाँ से आप देख सकते हैं अब दो लैंग्वेज हैं इसमें। अगर आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी में यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हिंदी में आ गया। उसके बाद अगर आप यहाँ पे इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो ये इंग्लिश में शुरू हो गई। तो आप जिस तरीके से चाहें वो आप यहाँ पे सबटाइटल्स लगा सकते हैं। तो आप यहाँ पे दोनों लैंग्वेज में सबटाइटल्स लगा सकते हैं। अब मैंने अपनी इस वीडियो में हिंदी में पहले क्यों लगाया था, मैं हिंदी में क्यों लगाता हूँ, क्यों लगाना प्रेफर करता हूँ। मान लीजिए आप सुन नहीं सकते लेकिन देख सकते हैं, तो आप देख के हिंदी में मेरी वीडियोस को समझ सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे सबटाइटल्स में हिंदी में लगा दिया। आप जिसमें चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो इस सीसी वाले ऑप्शन पे दोबारा क्लिक कर दें। इस तरीके से आप इसे हटा सकते हैं। तो मैंने आपको सारा प्रैक्टिकल करके दिखा दिया कि आपको किस तरीके से अपनी वीडियो के अंदर इसे लगाना है।
तो फ्रेंड्स, आपने अच्छे से प्रैक्टिकल मैंने आपको करके दिखाया कि किस तरीके से आप अपनी वीडियोस के अंदर कैप्शंस या सबटाइटल्स जिन्हें हम बोलते हैं उनको आप अपनी वीडियो के अंदर ऐड कर सकते हैं। अब मैं आपको इसके फ़ायदे बताता हूं कि इसको लगाने से आपको क्या-क्या फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपनी वीडियो के अंदर सबटाइटल्स ऐड कर लेते हैं तो मान लीजिए आपकी कोई भी वीडियो आपने जिस भी टॉपिक पे बनाई है उस टॉपिक को अगर कोई दूसरी कंट्री यूएस हो गया या ऑस्ट्रेलिया हो गया, बाहर की कोई भी कंट्री होगी, उससे अगर आपकी वीडियो के उस टॉपिक को सर्च करता है और मान लीजिए उसके सामने आपकी वीडियो आ जाती है और वो आपकी वीडियो को देखना चाहता है, लेकिन आपकी वीडियो तो हिंदी में है या इंडिया की और किसी लैंग्वेज में है, तो वो सोचता है कि अब मैं इस वीडियो को कैसे देखूँ, तो वो कैप्शंस वाले जो सबटाइटल्स वाला ऑप्शन होता है सीसी का, उस पर क्लिक करता है और वहाँ से आपकी वीडियो की लैंग्वेज को, अगर आपने उसमें सबटाइटल्स लगा रखा है इंग्लिश में, तो वो आपकी वीडियो की लैंग्वेज को इंग्लिश में कर देता है और उससे वो देख लेता है। मतलब वो आपकी वीडियो को नीचे सबटाइटल्स जो लिखे आते हैं उन्हें इंग्लिश में देख के उनसे आपकी वीडियो को समझने की कोशिश करता है। और इससे आपका जो एक तो व्यूज़ इंक्रीज़ होते हैं आपकी वीडियो के ऊपर और उसके जो भी आपको रिवेन्यू होता है वो ज़्यादा मिलता है, डॉलर वहाँ से ज़्यादा बनता है आपका। तो इससे आपके दो फ़ायदे होंगे, एक तो आपकी जो रीच है वो ज़्यादा ऑडियंस तक जाएगी, ज़्यादा लोग आपकी वीडियो को देखेंगे, और दूसरा आपकी अर्निंग बढ़ेगी। तो ये काफ़ी अच्छे फ़ायदे हैं, आपको अपनी वीडियो के अंदर ये लगाना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में लगा के दिखाया है, ऐसे आप भी अपनी वीडियोस के अंदर लगा सकते हैं। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, आपके माइंड में कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.